हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? तो बच्चों आप लोगों को पता है हमारी NEET revision series speed chemistry आ चुकी है और उसी का आज आ चुका है हमारे पास फर्स्ट लेक्चर। ठीक, उससे पहले बात कर लेते हैं हम लोग किसकी, हम लोग बात कर लेते हैं कैसे चलने वाला है हमारा शेड्यूल। तो इस तरीके से हम लोगों का शेड्यूल चलेगा और वो शेड्यूल है, पहले पढ़ेंगे periodic table, फिर केमिकल बॉन्डिंग दो पार्ट में, आयनिक वाला पार्ट अलग रखेंगे और कोवेलेंट वाला पार्ट अलग रखेंगे, थोड़ा सा उसमें दिक्कत ना हो। Coordination, metallurgy, S P P और फिर D and F block last में। तो ये हमारा पूरा टाइम टेबल हो जाता है। आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम लोग पढ़ने वाले हैं introduction, history and effective nuclear charge. ठीक है, इस वाले पार्ट से मेडिकल में कभी ज़्यादा क्वेश्चन पूछे नहीं गए, स्टिल आपको नॉलेज होनी चाहिए। ठीक है, स्टिल आपको पता होना चाहिए, लेकिन इस पार्ट को लेके सबसे ज़्यादा दिक्कत रहती है कि यार ये होता क्या है, आज तक ये समझ में ही नहीं आ पाता है कि इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज क्या होता है। ठीक, तो आज का लेक्चर इसी पर बेस्ड है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बाकी मेरे बारे में तो आप लोग जानते ही हो। तो चलो स्टार्ट करते हैं हम लोग हमारी केमिस्ट्री NEET रिवीजन सीरीज का पहला टॉपिक जो कि है periodic table. ठीक, periodic table में जो फर्स्ट जो हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं सबको पता है, वो होता है हिस्ट्री से, है ना, किस तरीके से periodic table थी जो इवॉल्व होती हुई। ठीक है, जो आप लोग देखते हो उसके पीछे बहुत बड़े, मतलब बहुत सारे साइंटिस्ट का कंट्रीब्यूशन है। मतलब जो periodic table अभी हम लोग आज देखते हैं लॉन्ग फॉर्म वाली, उसके पीछे बहुत सारा कंट्रीब्यूशन है, बहुत सारे साइंटिस्ट का है। ठीक, जैसे कि एटॉमिक में आप जानते हो कि मतलब ये मॉडल आया, उसके बाद जाते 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 क्वांटम थ्योरी तक पहुंचे। तो इसी तरीके से छोटे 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 मॉडल्स आते गए periodic table के, सबने अपने अपने लॉजिक दिए एंड then उसके बाद हमारे को एक फाइनल periodic table मिल गई। ठीक, चलो तो हिस्ट्री में हम लोग सबसे पहले बात करते हैं, तो ये तो आपकी होती है long form of periodic table. ठीक, यहाँ पर ये लैंथेनम इधर डाल देना और एक्टिनियम इधर डाल देना। ठीक है, लैंथेनम और एक्टिनियम में ये कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। ठीक है, लैंथेनम और एक्टिनियम में ये कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि यार ये एफ ब्लॉक के या डी ब्लॉक के, ये डी ब्लॉक के होते हैं, आगे देखेंगे भी सर। ठीक, फिलहाल आप लोगों ने देख ली इसलिए बता रहा हूँ। तो सबसे पहला दिया था हमारे लवॉइजर भाई साहब ने अपना क्लासिफिकेशन। तो लवॉइजर ने ज़्यादा कोई बड़ी चीज़ नहीं करी थी। लवॉइजर ने बोला कि कोई group of set of elements है उनको हम लोग मेटल्स बोलेंगे, ठीक है, और कुछ थे नॉन मेटल्स। फिर उसने इनकी सबकी प्रॉपर्टीज बता दी कि मेटल्स लस्ट्रस होते हैं, डक्टाइल होते हैं, ठीक है, मेलिएबल होते हैं और जल्दी ब्रेक हो जाते हैं तो पाउडर फॉर्म में आ जाते हैं। ऐसा ऐसा सारा सारा उसने बताया, मेटल्स और नॉन मेटल्स का क्लासिफिकेशन किया। ठीक, लवॉइजर ने ज़्यादा कुछ खास कंट्रीब्यूशन नहीं करा था।
इसका फेलियर क्या था? इसका फेलियर था आपका सेमी मेटल्स, यानी कि मेटलॉइड्स। सिलिकॉन जर्मेनियम, इनके बारे में लवोइजर ने कोई बात नहीं करी थी। लवोइजर इसीलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होता है क्योंकि इसने कुछ खास बड़ा दिया भी नहीं था, ठीक है, इसका कोई कंट्रीब्यूशन नहीं था, मेटल्स नॉन मेटल्स कुछ भी बहुत बड़ी बात नहीं करी थी यार इसने, ठीक। तो ये लवोइजर का था, बहुत बेसिक सा। क्यों फेल हुआ? क्योंकि सेमी मेटल्स आ गए थे, मेटलॉइड्स आ गए थे। ओके, अगला आ जाता है हमारे पास डोबर्नियर ट्राइड। तो बेसिकली यहां से आप लोग बांध सकते हो कि स्टार्ट हुई थी। देखो modern long form of periodic table या फिर मॉडर्न periodic table से पहले जितने भी साइंटिस्ट आए थे, मतलब मोजले से पहले जितने भी साइंटिस्ट आए थे, उन सब ने एक ही बात को लेके अड़ गए थे, एक ही बात के ऊपर चल रहे थे, दूसरी तरीके से सोचते ही नहीं थे, और वो था एटॉमिक मास। ठीक, जितने भी साइंटिस्ट थे वो लोग सब एटॉमिक मास के हिसाब से ही चल रहे थे कि यार एटॉमिक मास ही हमारे लिए एक प्रायोरिटी वाला कनेक्शन है, मतलब जो भी हमें सेट बनाना है, जो भी हमें जमाना है जिस तरीके से, वो एटॉमिक मास से ही करना है। मोजले के बाद ये कंसेप्ट चेंज हुआ था एटॉमिक नंबर से, बट इससे पहले एटॉमिक मास से था, और शायद यही कारण है कि उनकी periodic table कभी सक्सेस में नहीं रह पाई, क्योंकि उन्होंने एटॉमिक मास को प्रायोरिटी दी, है ना। तो डोबर्नियर ने क्या करे थे, अपने को पता है डोबर्नियर ने ग्रुप्स बनाए थे, तो यहां से ग्रुप्स की बात स्टार्ट हो गई थी। ग्रुप्स बनाए थे, तीन के सेट बनाए थे, और क्या कंडीशन रखी थी कि अगर एक एलिमेंट है ए, एक एलिमेंट है बी और एक एलिमेंट है सी, तो जो एटॉमिक वेट होगा बी का वो क्या होगा, ए प्लस सी बाय टू। ठीक, क्या होगा, A plus C by two, मतलब ए और सी का क्या होगा, एवरेज होगा। और ये जो तीनों एलिमेंट्स हैं, और ये जो तीनों एलिमेंट्स हैं इनकी क्या होगी, सिमिलर प्रॉपर्टीज। बेसिकली हमें करना क्या था, हमें periodic table बनानी क्यों थी, क्योंकि हम चाहते थे कि यार वो एलिमेंट्स जिनकी प्रॉपर्टी सेम होती है उनको हम एक ही ग्रुप में रख दें, ताकि हर एलिमेंट की अलग-अलग फिजिकल या केमिकल प्रॉपर्टी पढ़ने की जरूरत ना पड़े। ठीक है, कोई रिएक्शन है, जैसे आप लोग तो अभी मॉडर्न फॉर्म देखते हो, जैसे एस ब्लॉक देख लेते हो, उसकी फलाना रिएक्शन होती है, ठीक है, पानी के साथ, ठीक है। लेकिन अब अगर ये सब कुछ नहीं आया होता तो आज हम लोग शायद लिथियम के लिए एक अलग बुक, सोडियम के लिए एक अलग बुक, ये सारी कहानी देख रहे होते। तो इसीलिए ग्रुप्स बनाना, एक सिमिलर एलिमेंट्स को एक जगह रखना सबसे ज्यादा जरूरी मुद्दा था। ठीक, तो B is equals to क्या हो जाता है, A plus C by two. तो एक जो ट्रायड बनता है यहाँ पर वो बनता है किसका, एल आई, एन ए और के का, लिथियम, सोडियम और पोटेशियम का। एक और जो ट्रायड बनता है वो किसका बनता है, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन। ठीक, और भी सारे ट्राइड्स दिए थे, सिर्फ ये दो नहीं है, ये सिर्फ मैं एग्जांपल दे रहा हूं कि इस तरीके से उसने सोचा था। तो ये ट्राइड्स बनाए थे। अब हमें भी पता है कि यार ये ट्राइड्स कब तक चलते हैं, कितने बना लेते हैं, बात थी कितने बना लेते, ये ट्राइड ज्यादा सक्सेसफुल नहीं रहे क्योंकि एक तो ये लिमिटेड नंबर में थे। ऐसा जो पैटर्न है वो सिर्फ फिक्स सेट्स में ही मिला, फिक्स सेट ऑफ एलिमेंट्स में ही मिला। जो ऐसा पैटर्न है वो फिक्स सेट ऑफ एलिमेंट्स में ही मिला, इसीलिए ये ट्राइड्स क्या हो गए थे, फेल हो गए थे। ठीक है, ये ट्राइड्स क्या हो गए थे, फेल हो गए थे। तो डोबर्नियर भी आगे नहीं बढ़ पाया। लेकिन डोबर्नियर ने स्टार्ट कर दी थी एक मुहिम जो कि थी एटॉमिक वेट की। यहीं से एटॉमिक मास को लेके सारे साइंटिस्ट आगे बढ़ते गए, किसी ने नया कुछ सोचा ही नहीं until and unless Moseley picture में नहीं आता है। ठीक, तो ये तो था डोबर्नियर ट्राइड। तो उसके ड्रॉबैक्स यही थे कि उसके जो ट्राइड्स थे वो लिमिटेड थे, जो ट्राइड्स थे वो लिमिटेड थे। दूसरी चीज, आ, इनर्ट गैस की जो डिस्कवरी है, जो इनर्ट गैस की डिस्कवरी है वो कब तक नहीं हुई थी, मेंडलीव तक, मेंडलीव तक इनर्ट गैस की डिस्कवरी नहीं हुई थी, है ना। Inert gases were not discovered till Mendeleev. Mendeleev तक इनर्ट गैसेस की डिस्कवरी नहीं हुई थी। तो ये लोग जितने भी बात करने आए थे इनको इनर्ट गैसेस, इनको इनर्ट गैसेस के बारे में पता ही नहीं था। तो इसीलिए एक तो इनकी periodic table में तुक्का भिड़ जाता था, है ना, एक तुक्का लग जाता था कि भैया इनर्ट गैसेस आई नहीं है, क्योंकि जहाँ इनर्ट गैसेस आई थी वहीं से काम खराब हो गया था। ओके, अगले आ गए थे हमारे न्यूलैंड साहब और ऑक्टेव, आप लोगों को पता है सुर वाली बात कही थी न्यूलैंड ने, है ना। कौन सी वाली बात, सुर वाली बात कही थी कि भाई आप अगर सुर में जमाते हो सा रे गा मा पा धा नी सा, तो जो वो सा वापस से आया है बेसिकली वो क्या होगा, एलिमेंट रिपीट करेगा, है ना। क्या होता है यहाँ पर, एलिमेंट रिपीट करता है। अब देखो फिर से वही बात जो मैंने बोली थी, इन्होंने मुहिम चालू कर दी थी, सब एक ही बात पे चिपके हुए थे कि यार हम तो एटॉमिक मास के हिसाब से ही चलेंगे, ठीक है, एटॉमिक मास के हिसाब से ही चलेंगे। तो इसने क्या बोला, properties of every eighth element was similar to the first element. ठीक है, जैसा कि आप लोग सा रे गा मा पा धा नी सा में देखते हैं कि जो आठवां सुर है वापस से सा ही होता है। तो इधर अपन क्या बोल सकते हैं, इधर कौन आया, इधर आया lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine और यहाँ आ गया सोडियम। सर इनर्ट गैस कहाँ गई, है ना, इनर्ट गैस कहाँ गई? इनर्ट गैस जैसा कि मैंने बताया उस टाइम तक डिस्कवर नहीं हुई थी, तो किसी भी साइंटिस्ट को इनर्ट गैस के बारे में पता ही नहीं था। इनफैक्ट उन्होंने उस तरफ सोचा भी नहीं था कि यार इनर्ट गैस जैसी कोई चीज आएगी और ये पूरी periodic table को हिला देगी। यहां पर इसका फेलियर क्या था, फर्स्ट इनर्ट गैसेस, मतलब न्यूलैंड के क्यों फेल हुए थे ऑक्टेव रूल। यहां पर आपका पहला था, एक तो इनर्ट गैसेस की कमी थी, दूसरा था थर्ड पीरियड और फोर्थ पीरियड, जब डी ब्लॉक एलिमेंट स्टार्ट हुए, बेसिकली जब डी ब्लॉक एलिमेंट्स का आना स्टार्ट हुआ तो यहां पर एलिमेंट सही जगह पर फिट नहीं हो रहे थे, मतलब एट्थ एलिमेंट नहीं आ रहा था वापस से रिपीट होके।
ऑब्वियसली इसने तो ये मान के चला था कि हम लोग एक, हर एक पीरियड में आठ एलिमेंट रखेंगे, लेकिन इसे क्या पता था कि आने वाले टाइम में एक पीरियड में बत्तीस एलिमेंट तक भी जा सकते हैं, इसे क्या पता था। ठीक, like in the case of musical walls. तो फेलियर क्या था, आगे आने वाले एलिमेंट्स फेल गए, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर आगे जाके पीरियड्स की भी दिक्कत होने लग गई थी जब आपके पास डी ब्लॉक एलिमेंट्स आए थे, ठीक है। अच्छा, मेडिकल के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं आपको बताऊं, हिस्ट्री से रिलेटेड जो सवाल है वो ज़्यादा नहीं पूछे गए हैं। मतलब ये सबसे लीस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक रहा है मेडिकल के हिसाब से, क्योंकि कभी भी इससे ज़्यादा सवाल पूछे नहीं गए हैं। पीरियोडिक प्रॉपर्टीज से ही आपके पास ज़्यादा सवाल पूछे जाते हैं, इसीलिए मैं सिर्फ आपको एक रफ आइडिया दे रहा हूं किसने क्या करा था। आपको पता होना चाहिए किसने क्या करा था, क्योंकि यहां से आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल कभी भी अराइज नहीं होगा। ज़्यादा से ज़्यादा पूछेंगे तो मेंडलीव के बारे में पूछेंगे, आज तक तो पूछा नहीं गया, ठीक। फिर आ गए थे हमारे पास एक लूथर मेयर कर्व। तो उन्होंने भाई साहब क्या कहा, उन्होंने कहा कि अगर हम यहाँ पर रख दें, क्या यहाँ रखा था उन्होंने, किसको रखा था, एटॉमिक मास को, ठीक है, और यहाँ रखा था उन्होंने एटॉमिक वॉल्यूम को। तो उन्होंने कहा कि भाई मैं क्या करने वाला हूं, मैं करने वाला हूं एटॉमिक वॉल्यूम और एटॉमिक मास के अंदर एक ग्राफ प्लॉट, ठीक है, और उस ग्राफ के हिसाब से मैं निकालूंगा, प्योरली डेटाबेस, मतलब कैलकुलेशन कर करके खेला है। तो उन्होंने क्या पाया, जो ये पीक थे, इन पीक पर आ रखे थे आपके कौन से मेटल्स, एल्कली मेटल्स। बेसिकली उसने ये बोला कि इस ग्राफ में, इस ग्राफ में हर पोजीशन पे, हर सेम पोजीशन पे सेम प्रॉपर्टीज वाले एलिमेंट्स रिपीट हो रहे थे। मतलब हर सेम पोजीशन पे, हर सेम पोजीशन पे सेम प्रॉपर्टीज वाले एलिमेंट्स रिपीट हो रहे थे, ठीक है। जिनकी प्रॉपर्टी सेम थी वो इस कर्व के अंदर सेम पोजीशन ऑक्यूपाई कर रहे थे, ठीक। अब देखो ये अपने को पता है एल्कली मेटल्स ऊपर आ गए। अब दिक्कत आती है हमारे को हेलोजेंस और किसके अंदर, एल्कलाइन अर्थ मेटल्स में। तो अपने को वैसे पता है periodic table तो अपने को पता ही है भाई, ऐसा थोड़ी तुम, तुम उस जमाने के थोड़ी हो, तुम्हें तो periodic table पता है लॉन्ग फॉर्म वाली, ठीक है। तो यहां पर हमें पता है कि यार यहां पर आता है, यहां अगर मैग्नीशियम है, ठीक है, यहां पर अगर मैग्नीशियम है तो हमारे को periodic table के हिसाब से भी पता है कि Na के बाद आता है Mg। तो Na से पहले कौन आना चाहिए, हेलोजन आना चाहिए, और हेलोजन यहां आता है आपका कौन, फ्लोरीन। तो देखो ये कौन सी पोजीशन होती है, असेंडिंग या डिसेंडिंग, बढ़ता हुआ है या घटता हुआ है, ऑब्वियसली बढ़ता हुआ है। तो असेंडिंग पोजीशन किसने ऑक्यूपाई करी थी, असेंडिंग पोजीशन किसने ऑक्यूपाई करी थी, हेलोजन्स ने। किसने, हेलोजन्स ने। और याद रखने का तरीका बिल्कुल, सोडियम के आगे आता है मैग्नीशियम और सोडियम के पीछे ही आता है फ्लोरीन, तो यहां पर रख दिया फ्लोरीन। इसी तरीके से जमा दो किधर, हेलोजन्स को, और इसके आगे वाले में जमा दो एल्कलाइन अर्थ मेटल्स को, ठीक है। ये बात समझ में आती है। अब जो दूसरा पॉइंट था कि यहां पर ही आपके पास क्या आ रहे हैं, देखो डी ब्लॉक एलिमेंट्स, जो डी ब्लॉक एलिमेंट्स थे वो डिप पर आ रहे थे, मतलब इस कर्व के हर डिप पर जहां पर सबसे ज्यादा गिरावट थी उस पॉइंट पर आ रहे थे। तो उसका उसने लॉजिक क्या दिया कि हमें पता है डी ब्लॉक की जो एलिमेंट्स की डेंसिटी है वो क्या होती है, ज्यादा होती है। डी ब्लॉक एलिमेंट्स की डेंसिटी क्या होती है, ज्यादा होती है। बेसिकली क्या होता है, मास अपॉन वॉल्यूम। डेंसिटी क्या होता है, मास अपॉन वॉल्यूम। तो उसने बोला कि भैया वॉल्यूम कम हो जाता है, क्यों? क्योंकि डेंसिटी ज्यादा है, डेंसिटी ज्यादा है तो वॉल्यूम क्या होना चाहिए, कम। तो इसीलिए जो डी ब्लॉक एलिमेंट्स थे वो कहाँ ऑक्यूपाई करते थे, डिप पर, इस कर्व के डिप पर पोजीशन ऑक्यूपाई करते थे। याद रखने का तरीका बता ही दिया, जो एल्कली मेटल्स होते हैं वो कहां पर होते हैं आपके पीक पॉइंट पर, वो कहां पर होते हैं, पीक पॉइंट पर। उसके आगे जाओगे तो हमें पता है कौन सा मेटल आता है, अल्कलाइन अर्थ मेटल। सोडियम के आगे कौन, मैग्नीशियम। यहां लगाया मैग्नीशियम को तो ऑटोमेटिकली यहां क्या लग जाएगा, फ्लोरीन। यहां क्या लग जाएगा, ऑटोमेटिकली फ्लोरीन लग जाएगा। ठीक, ये तो था हमारे लूथर मेयर साहब का कर्व। अब बात आती है कि इसमें क्या खामी रह गई सर। एक तो ये कर्व को याद रख पाना अपने आप में एक बड़ी दिक्कत वाली बात है, ठीक। और अगर आपसे मैं पूछूं कि यार ये अच्छा लग रहा है देखने में, क्या इसको याद रख पाना इतना आसान है? तो बेसिकली यही रीजन था, लूथर मेयर कर्व को याद ही रख पाना अपने आप में बहुत मुश्किल था। इसके अलावा आपको पता ही है यहाँ पर भी वो चीज़ मिसिंग है जो नहीं आई थी, that is your inert gases. यहाँ पर भी इनर्ट गैसेस की डिस्कवरी नहीं हुई थी। क्लियर है? चलो अगला आ जाता है हमारे पास दिमित्री इवानोव, पता नहीं क्या नाम है, बड़ा अजीब सा नाम है इसका, दिमित्री मेंडलीव, मैं तो ये बोलता हूँ, बीच का मैं खा जाता हूँ। इसको बोला जाता है फादर ऑफ periodic table, ठीक है। बेसिकली मुहिम जो स्टार्ट की थी सब लोगों ने एटॉमिक मास को लेके, उसको एक अच्छे डायरेक्शन में लेके गया था मेंडलीव, ठीक ठाक, तो अच्छा तो नहीं बोल सकते है ना, ठीक ठाक डायरेक्शन में लेके गया था मेंडलीव, उसने कोशिश करी थी। और यहीं से एक जो एक्चुअल periodic table बनाई थी, जो long form of periodic table देखते हो, उसमें काफ़ी सारी चीज़ें मेंडलीव की ही देन है, उसी ने बहुत सारी चीज़ें बताई थी, ठीक। तो मेंडलीव ने क्या क्या कहा था, it was based on atomic weight, ठीक है। इसका फंडा क्या था, इसने increasing order of atomic weight में जमाया था। इसने क्या करा था, increasing order of atomic weight में जमाया था। 63 elements were known, noble gases were not discovered. तो मेंडलीव के साथ भी क्या समस्या रही, मेंडलीव के साथ में भी यही समस्या रही कि इनर्ट गैसेस की डिस्कवरी नहीं हुई थी। मेंडलीव के पास भी एक समस्या रही थी कि इनर्ट गैसेस की डिस्कवरी नहीं हुई थी। समझ में आ गई बात? तो इसने क्या करा था, इसने कुछ चीजें बनाई थी, जैसे आपके पास एक तो इसने वर्टिकल कॉलम्स बनाए थे इस तरीके से, और एक इसने हॉरिजॉन्टल बनाए थे, ठीक। इनको बोला था इसने क्या, सीरीज ठीक है, इनको क्या बोला था इसने, सीरीज, जिनको बाद में हम लोग जानने लग गए पीरियड्स के नाम से। periodic table के अंदर हम लोग इन्हें पीरियड्स के नाम से जानते हैं, और वर्टिकल कॉलम बनाए थे। ठीक, इस तरीके की जो सीरीज थी वो कितनी थी, बारह। टोटल इसने बारह सीरीज बनाई थी, है ना। बारह सीरीज यार बहुत होता है। अभी तो हम लोग long form of periodic table में हम लोग कितने पीरियड देखते हैं, सात, है ना, अभी तक सात ही देखते हैं। इसने बारह बनाई थी, बड़ी बात थी। ठीक, और इसने जो कॉलम्स बनाए थे या ग्रुप्स बनाए थे वो बनाए थे कितने, आठ, एट ग्रुप्स बनाए थे। और उसमें भी इसने शान पत्ती क्या करी थी, हर एक ग्रुप को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया था, फर्स्ट ए फर्स्ट बी, इसी तरीके से second A second B, till कहां तक, सेवंथ तक इसने दो ग्रुप्स में डिवाइड करा, सेवंथ तक दो ग्रुप्स में डिवाइड करा। लेकिन पता नहीं एट्थ में इसकी क्या मंशा आई, एट्थ में पता नहीं इसको क्या मतलब अलग ही सवार था भूत, इसने एक दो और तीन, बेसिकली इसने एट्थ को तीन सब ग्रुप्स के अंदर डिवाइड कर दिया था, है ना। एट्थ में इसने तीन सब ग्रुप्स के अंदर डिवाइड कर दिया था। तो देखो कितने हो जाते हैं टोटल ग्रुप्स, तो सात तक सेवन टू जा फोर्टीन, सिंपल सी मैथ्स है, इसमें क्या है, सेवन टू जा फोर्टीन और fourteen plus three that is your seventeen, ठीक है, कितने, सेवनटीन। तो सेवनटीन इसने वर्टिकल कॉलम्स बनाए थे, है ना। चलो तो आगे बढ़ जाते हैं अब इसकी यार मेंडलीव की periodic table पर। तो इसने बोला था एक वो जो भी ग्रुप होगा वो नॉर्मल होगा और जो बी होगा वो ट्रांजिशन होगा। बेसिकली ट्रांजिशन मतलब उसने एबनॉर्मल एलिमेंट्स की बात करी थी, जैसे कि डी ब्लॉक एलिमेंट्स की बात करी थी, है ना। चलो अब बात कर लेते हैं हम लोग। देखो यहाँ पर दिख रहा है आपको first second A third A fourth A, इस तरीके से इसने बनाए थे। और यहाँ पर वर्टिकल, अ, हॉरिजॉन्टल में इसने बारह पीरियड्स रखे थे। कितने रखे थे, बारह पीरियड्स रखे थे। जैसे कि देखो H L E N A K C U rubidium <clears throat> silver हो जाता है, सीरियम, गोल्ड, इस तरीके से इसने कितने रखे थे, टोटल बारह रखे थे। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, बाद में भी आए थे ग्यारह और बारह। ठीक, तो बारह तो इसने क्या रखे थे, सीरीज रखी थी। ये इसकी periodic table थी और काफी ज्यादा मदद मिली थी, काफी ज्यादा मदद मिली थी। ऑब्वियसली आप लोग देख ही पा रहे होंगे सेम ग्रुप्स में वाले, जो सेम ग्रुप्स वाले एलिमेंट्स थे वो एक ही जगह लाए कर रहे थे, ये उसने बताया था। हम भी यही चाहते थे कि भाई जिनकी केमिकल प्रॉपर्टी सेम है, जिनकी केमिकल प्रॉपर्टीज रिलेवेंट है, वो सारे के सारे एक ग्रुप में ही आ जाए। तो ये मेंडलीव ने एक अच्छा खासा मॉडल दे दिया था, है ना।
अब बात आती है यहाँ पर जो पहला डीमेरिट रहा था, चलो पहले मेरिट की बात कर लेते हैं, ठीक है, पहले मेरिट की बात कर लेते हैं। तो मेरिट में इसने एक तो क्या करा था, एक इसने स्पेसेस छोड़ दी थी। जो मेरिट था इसका वो था इसने एलिमेंट्स के लिए स्पेसेस छोड़ दी थी, जिन एलिमेंट्स के बारे में इसको पता भी नहीं था। बेसिकली ये क्या हुआ ना, जब periodic table बना रहा था तो उस जगह पर उसको एलिमेंट मिला ही नहीं, ठीक है, उस जगह पर उसको एलिमेंट मिला ही नहीं, एका सिलिकॉन, ठीक है, एका जर्मेनियम, एका बोरॉन, उस जगह पर उसको एलिमेंट मिला ही नहीं, और एलिमेंट नहीं मिला तो उसने क्या कर दिया, स्पेस छोड़ दी, ठीक है कि यार हो सकता है आगे फ्यूचर में कोई एलिमेंट आए और इस जगह को ऑक्यूपाई कर ले, ठीक है। तो उसने एक तरीके का तुक्का ही मारा था, छोड़ दिया था कि ठीक है आया तो ठीक, नहीं आया तो कोई बात नहीं। अब उसकी किस्मत अच्छी थी कि आ गए, ठीक है, उसकी किस्मत अच्छी थी आ गए। तो एक तो ये था, उसने स्पेसेस छोड़ी थी उन एलिमेंट्स के लिए जो कि बाद में डिस्कवर हुए थे। दूसरा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट था वो था करेक्शन इन एटॉमिक वेट्स, ठीक, जो दूसरा फैक्टर था वो था करेक्शन इन, मतलब इसका मेरिट जो था, बेसिकली इसने काफी सारे एलिमेंट्स का, काफी सारे एलिमेंट्स का क्या किया था, एटॉमिक वेट के अंदर करेक्शन किया था, है ना, एटॉमिक वेट के अंदर करेक्शन किया था, जिसमें वन ऑफ द एलिमेंट था हमारा बेरिलियम, ठीक, बेरिलियम के अंदर इसने एटॉमिक वेट में करेक्शन किया था। बेसिकली बेरिलियम को पहले मानते थे कि इसकी वैलेंसी तीन होती है, जब बात मेंडलीव तक नहीं पहुँची थी तो उससे पहले माना जाता था कि यार बेरिलियम की जो वैलेंसी वो तीन होती है, लेकिन बाद में जब मेंडलीव तक बात पहुँची तो उसने सब अपना गणित लगाया, दिमाग लगाया, उसने बोला भैया तुम गलत चल रहे हो, इसकी वैलेंसी कितनी होती है, इसकी वैलेंसी दो होती है, बेरिलियम की वैलेंसी कितनी होती है, दो होती है। ये बात मेंडलीव ने बताई और उसके एटॉमिक वेट में क्या कर दिया था, फिर करेक्शन करा था, एटॉमिक वेट में क्या कर दिया था, करेक्शन करा था। <clears throat> क्लियर है, क्लियर है ये बात। तो ये तो थे कुछ इसके मेरिट्स। अब बात कर लेते हैं, एक क्वेश्चन आया था तो एक सिंपल सा क्वेश्चन जो कि पूछा नहीं गया है आज तक और I guess नहीं पूछेंगे। मेडिकल के हिसाब से मैंने कहा जैसे कि आपको हिस्ट्री के ऊपर ज्यादा सवाल नहीं पूछे गए हैं, हिस्ट्री के बाद वाला जो पार्ट है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसे कि पीरियोडिक प्रॉपर्टीज, वहां से क्वेश्चन काफी बार पूछे जाते हैं, इनफैक्ट हर बार ही पूछे जाते हैं, वहां से तो पूछते हैं, इस वाले पार्ट से ज्यादा नहीं पूछे जाते, इसलिए एक रफ आइडिया ही आपके लिए सफिशिएंट होगा। तो मेंडलीव की periodic table किस पर थी, एटॉमिक वेट पर बेस्ड। ये तो बात थी मेरिट्स की। अब डीमेरिट्स क्या रहे मेंडलीव के, डीमेरिट्स क्या रहे? पहला डीमेरिट जो सबसे बहुत बेसिक सा आप लोग खुद भी समझते हो, पोजीशन ऑफ आइसोटोप्स।
पोजीशन ऑफ आइसोटोप्स। हमें पता है आइसोटोप्स क्या होते हैं, आइसोटोप्स होते हैं सेम, सेम एटॉमिक नंबर और डिफरेंट एटॉमिक वेट, या ठीक है, जिनका एटॉमिक नंबर सेम होता है लेकिन उनका एटॉमिक वेट डिफरेंट होता है, उनको क्या बोलते हैं, आइसोटोप्स। जैसे कि हमारे पास आ जाते हैं हाइड्रोजन, ड्यूटेरियम और ट्राइटियम, ठीक, one H one, one D two और वन टी थ्री। तो अगर आपकी periodic table एटॉमिक मास के ऊपर थी, अगर आपने एटॉमिक मास के हिसाब से periodic table जमाई थी, तो बताओ इनके लिए जगह कहां है? periodic table में मुझे ये क्यों नहीं दिख रहे हैं? periodic table में मुझे क्यों नहीं दिख रहे हैं? कहां रह गए ये? ठीक है, periodic table में कहां गायब कर दिया इन्हें आपने? तो पहला जो सवाल उठा वो सीधा उठा, उठा था मेंडलीव के हिसाब से कि भाई ये क्या कर दिया तुमने यार, ये तो कुछ झोलझाल कर दिया, मतलब तुमने अपने ही लॉस को खत्म कर दिया। दूसरा, दूसरा था, उसने बोला था कि भाई increasing order of atomic mass या एटॉमिक वेट में जमाना है, है ना, increasing order of atomic weight में। लेकिन अगेन फेलियर आ गया, ठीक है, फिर क्या हुआ, अगेन फेलियर आ गया, जैसे कि कोबाल्ट और निकल में, ठीक, कोबाल्ट को उसने निकल से पहले रखा, ये पता नहीं क्यों, इसका कोई पता नहीं क्यों रखा, लेकिन जब पता चला कि यार इसमें कुछ लोचा है, क्यों? क्योंकि जो एटॉमिक वेट होता है कोबाल्ट का वो ज्यादा होता है किससे, एटॉमिक वेट ऑफ निकल से। आप डेटा भी देख सकते हो इसके लिए, एटॉमिक वेट ऑफ कोबाल्ट जो है वो क्या होता है, निकल से ज्यादा होता है, ठीक है, निकल से क्या होता है, ज्यादा होता है। इसी तरीके से उसने कुछ और सेट्स भी बनाए थे एलिमेंट्स के, ठीक। तो बेसिकली आपको ये ध्यान रखना है कि इसका ये दूसरा डीमेरिट था जो कि दिक्कत दे गया, दूसरा डीमेरिट था जो दिक्कत दे गया। तीसरा, तीसरा भी इंपॉर्टेंट है, position of hydrogen, position of hydrogen. Hydrogen की पोजीशन को नहीं बता पाया था मेंडलीव, हाइड्रोजन की पोजीशन को नहीं समझा पाया था मेंडलीव कि यार हाइड्रोजन को रखना किधर है। बेसिकली उसको ये नहीं समझ में आ रहा था कि यार मैं हाइड्रोजन को रखूं किधर, क्योंकि हमें भी पता है हाइड्रोजन एल्कली मेटल्स की तरह भी प्रॉपर्टीज दिखाता है और हैलोजन्स की तरह भी प्रॉपर्टीज दिखाता है। तो यही बात मेंडलीव को समझ में नहीं आ रही थी, उसका तो लॉजिक ही अलग था, एटॉमिक मास के हिसाब से उसने सोचा था। काफी अच्छा तुक्का रहा था मेंडलीव का। तो ये हो जाते हैं कुछ डीमेरिट्स जो मेंडलीव के थे। ये वाला तो बहुत बड़ा है कि भाई तुमने खुद ने बोला कि यार तुम increasing order of atomic mass में जमाओ, लेकिन तुमने ही लोचा कर दिया कि जिसका मास ज्यादा है वो पहले आ गया, जिसका मास कम है वो बाद में आ रहा है।
तो इस तरीके की गलती मेंडलीव ने करी थी। ठीक, तो ये तो थी सारी periodic table जहां पर किसको रखा गया था मुद्दा, मुहिम कहां से चालू हुई थी, एटॉमिक वेट से, एटॉमिक मास से मुहिम को चालू करा था। क्लियर है यार? वीडियो को लाइक जरूर करते रहना, समझ में आ गई बात? वीडियो जरूर लाइक करते रहो यार, मजा आता है, इसी तरीके से हमें मोटिवेशन मिलेगा। ठीक, चलो अगला आया था हमारे पास कौन, मोजले। ठीक है, देखो कलर भी बदल गया, मोजले के आते ही कलर भी बदल गया, मतलब कुछ अलग ही लाया था मोजले। मोजले ने क्या करा, मोजले ने एटॉम जो एलिमेंट्स थे, बेसिकली एलिमेंट्स पे क्या करा था उसने, इलेक्ट्रॉन गिराए थे। ठीक है, कुछ इलेक्ट्रॉन गिराए थे, हाई स्पीड इलेक्ट्रॉन गिराए थे। फिर उसके बाद वहां से क्या हुई थी कुछ, ऑब्वियसली बात है, हमें पता है, हम लोग फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के बारे में जानते हैं कि भैया इलेक्ट्रॉन गिराया तो कुछ फोटॉन्स या फिर आपके पास कुछ वेवलेंथ हमारे को देखने को मिली। बेसिकली हमें एक्सरेज देखने को मिली थी। क्या देखने को मिली थी? एक्सरेज देखने को मिली थी। और जब उसने उनकी फ्रीक्वेंसी और उनके एटॉमिक नंबर के बीच में एक क्या करा, कर्व प्लॉट करा। ठीक है, उनकी फ्रीक्वेंसी और एटॉमिक नंबर के बीच में बेसिकली ये रिलेशन तो बाद में आया है, पहले तो उसने कर्व बनाया होगा, पहले तो उसने कर्व बनाया, पहले जब कर्व बनाया तो उसने पाया कि यार ये वाला फंडा चल रहा है। क्या हो रहा है? ये वाला फंडा चल रहा है। और मोजले के बाद ही, मोजले के बाद ही पीरियोडिक लॉ की डेफिनेशन बदल गई। अब जो एटॉमिक मास से चल रहा था, अब वो चल रहा था किससे? पहले तक, पहले तक जो एटॉमिक मास से चल रहा था वो अब चल रहा था एटॉमिक नंबर से। तो यहां पर मतलब मेंडलीव को तो एक इस तरीके का था कि यार ये क्या हो गया, इतना तो मैंने सोचा ही नहीं था। ठीक है, इतना तो मैंने सोचा ही नहीं था, अगर सोच लेता तो नाम हो जाता उसका यार, है ना, सोच लेता तो नाम हो जाता, लेकिन बेचारे ने सोचा ही नहीं। क्यों? क्योंकि कुछ करना ही नहीं था उनको, डेटा को बेसिकली वो डेटा को मैनिपुलेट करते चल रहे थे, उन्होंने सिर्फ डेटा देख लिया था, उसके हिसाब से उनकी थ्योरी चलती जा रही थी। लेकिन मेंडलीव ने बेसिकली एक, मोजले ने एक एक्सपेरिमेंट करके अच्छे से समझाया कि यार ये चल रहा है, इसीलिए बोल रहा कि भाई आप एटॉमिक नंबर को डोमिनेट करो, आप एटॉमिक नंबर के हिसाब से अपना पीरियोडिक लॉ दो। ठीक है, तो ये आया था मोजले का एक्सपेरिमेंट। तो मोजले ने बोला कि physical and chemical properties are periodic function of atomic number, और यहीं से, यहीं से जो वो मुहिम थी वो खत्म हो चुकी थी और एक नई मुहिम चालू हो गई थी एटॉमिक नंबर के हिसाब से, जिसे हम लोग आज जानते हैं मॉडर्न periodic table में। ठीक है, मॉडर्न periodic table. फिर उसके बाद क्वांटम का भी काफ़ी ज़्यादा यूज होता है यहाँ पर, हमें पता है क्वांटम का भी इस्तेमाल काफ़ी ज़्यादा है। ब्लॉक्स के अंदर बांटना, कॉन्फ़िगरेशन लिखना, फिर ब्लॉक्स के अंदर बांटना, क्वांटम का इस्तेमाल ये होता है। ठीक, तो भाई ये होती है हमारे पास long form of periodic table, जहां पर ये होता है हमारे पास एफ ब्लॉक, ठीक है, पहले मैंने इसको मार्क कर दिया। ये होता है हमारे पास पी ब्लॉक, पूरा का पूरा नीला जो दिख रहा है। फिर ये येलो वाला जो पार्ट है वो होता है हमारे पास डी ब्लॉक। और यार यहाँ पर एक कंफ्यूजन काफी बार हो जाता है कि सर लैंथेनम और एक्टिनियम कौन से ब्लॉक के एलिमेंट्स हैं। काफी बार स्टूडेंट्स बोलते हैं कि सर लैंथेनम, मतलब क्योंकि कई बार मैंने भी ऐसी कोई टेबल्स देखी है, पीरियोडिक टेबल्स अलग-अलग जो बनाने वाले होते हैं, उन्होंने लैंथेनम और एक्टिनियम को यहाँ डाला होता है। वो लोग एटॉमिक नंबर तो सही लिख देते हैं लेकिन यहाँ डाल देते हैं। बेसिकली इससे कंफ्यूजन क्रिएट हो जाता है, इससे कंफ्यूजन क्रिएट हो जाता है कि यार ये एफ ब्लॉक में आएंगे या डी ब्लॉक में। तो ध्यान रखना लैंथेनम और एक्टिनियम दोनों के दोनों डी ब्लॉक के एलिमेंट्स होते हैं। और ये आ जाता है हमारे पास क्या, group one, that is your S block, ठीक है, ग्रुप वन आ जाता है जो कि क्या होता है, एस ब्लॉक होता है। अब यहां पर एक चीज जो मुद्दे वाली है, कुछ कुछ पॉइंट्स जो बताता हूं आपको। पहली चीज periodic table के अंदर, ठीक है, ये इंफॉर्मेशन टाइप है और ये पूछा भी जा सकता है आपसे, ये बहुत कॉमन है, पूछा जा सकता है। बताओ periodic table के अंदर कौन सा ग्रुप सबसे बड़ा है, ठीक है, कौन सा ग्रुप, मैं पीरियड की बात नहीं कर रहा हूं, ठीक है, मैं बात कर रहा हूं ग्रुप की, कि कौन सा ग्रुप सबसे बड़ा है। पीरियोडिक तो सबको पता चल जाता है, पीरियड तो सबको पता चल जाता है, लास्ट वाला है ना, लास्ट वाला क्या, इसके ऊपर वाला तो बत्तीस बत्तीस ही है, ठीक है। तो पूछा था कौन सा ग्रुप सबसे बड़ा है, ग्रुप नंबर थ्री सबसे बड़ा है। बोला यार मजाक क्यों कर रहे हो, ये क्या फालतू की बातें कर रहे हो सर, है साफ साफ दिख रहा है चार एलिमेंट है, आंख खोल के देख लो, यहां पर उधर से ज्यादा है, ठीक है। तो जो ये सा-, चार है बेसिकली, यहां पर देखना ये इक्यावन से इकहत्तर होता है और ये होता है हमारे पास नवासी से एक सौ तीन। अब हो गया ज्यादा, ठीक है, अब हो गया ना ज्यादा। तो ये होता है सत्तावन से इकहत्तर और ये होता है नवासी से एक सौ तीन। बेसिकली जो एफ ब्लॉक होता है वो भी किस में आता है, ग्रुप नंबर थ्री में, इसीलिए बोला जाता है कि ग्रुप नंबर थ्री सबसे बड़ा होता है, ठीक है। पूरी टेब-, periodic table में ग्रुप नंबर थ्री में ही सबसे ज्यादा क्या होते हैं, एलिमेंट्स होते हैं। क्लियर है। चलो अगर पूछा जाए मेटल सबसे ज्यादा कौन से में होते हैं, तो वो डी ब्लॉक के अंदर होते हैं। सबसे ज्यादा मेटल्स कहाँ मिलते हैं हमें, डी ब्लॉक के अंदर। अच्छा, यहां पर इनसे रिलेटेड एक बड़ी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, निकल पड़े पिंटू, है ना, निकल पड़े पिंटू। यार ये निकल पड़े पिंटू है ना, बहुत खतरनाक है। क्यों खतरनाक है सर? खतरनाक इसीलिए है क्योंकि एक टाइप का जो सवाल यहां पर पूछा जाता है, एक टाइप का जो सवाल यहां पूछा जाता है वो पूछा जाता है, बताओ periodic table में ऐसा कौन सा ग्रुप है जिसके तीनों एलिमेंट्स का कॉन्फ़िगरेशन एक दूसरे से रिजेंबल नहीं करता है।
जनरली हम लोगों ने इनको ग्रुप में क्यों अरेंज करा, सेम ग्रुप में क्यों करा, क्योंकि हमने देखा कि यार इनका एटॉमिक कॉन्फ़िगरेशन, जो कॉन्फ़िगरेशन है वो भी सेम सा ही दिख रहा है। जैसे आपको पता होगा आपको N S two N P one, N S two N P two, N S two N P three, इस तरीके से चलता है। यहाँ पर ओह कहाँ चली गई, ठीक, यहाँ पर आपके पास एन एस वन होता है, यहाँ आपके पास एन एस टू होता है, ये देखा गया। लेकिन जब हम लोगों ने इधर नजर मारी तो निकल पड़े पिंटू ने खेल कर दिया। और निकल पड़े पिंटू का अगर मैं बात करता हूं तो ये होता है argon four S two three D, कितना होता है एट। ठीक, देखो वो वाली बात याद आई, कोबाल्ट और निकल वाली। मोज, मेंडलीव ने भी कोबाल्ट को निकल से आगे रखा और मोजले के हिसाब से भी कोबाल्ट निकल से आगे ही आया, मेंडलीव ने पर कोई एक्सप्लेनेशन नहीं दिया। ठीक, तो इस तरीके से आप कंपेयर भी कर सकते हो। निकल के बाद आता है हमारे पास पड़े, ठीक है, निकल के बाद आता है हमारे पास पड़े, और पड़े में आता है हमारे पास क्रिप्टन, क्रिप्टन में आ जाता है फाइव एस जीरो और फोर डी टेन। खेल यहां पर खेल हो गया। चलो ठीक है यार सर, एक तो मान सकते हैं, एक तो मैं भी मान लेता, एक तो मैं भी मान लेता, लेकिन यार एक ही ग्रुप होने के बाद तीनों एलिमेंट्स अलग अलग हो, एक ही ग्रुप में होने के बाद तीनों एलिमेंट्स अलग अलग हैं। फिर क्रिप्टन के बाद आ जाएगा जिनॉन, और ये आ जाता है six S one five D nine. देख लो, देख लो, ग्रुप में रखने के साथ साथ हमने ये भी देखा था कि इनके कॉन्फ़िगरेशन रिजेंबल होते हैं, एक ग्रुप का कॉमन कॉन्फ़िगरेशन चलता है। यहां पर ये लफड़ा पाया गया, यहां पर ये लफड़ा पाया गया। लफड़ा क्या था कि भैया ये वो ग्रुप है periodic table का जहां पर तीनों एलिमेंट का, या फिर आप बोल सकते हो सारे एलिमेंट का कॉन्फ़िगरेशन एक दूसरे से रिजेंबल नहीं करता है। तो दिमाग में आते है इसके बारे में क्या कहोगे? आ, आपको ये ध्यान रखना है कि हम लोग इतना डिस्कशन नहीं करते हैं इनके बारे में, जो सेवन्थ पीरियड है इसके बारे में ज़्यादा डिस्कशन नहीं किया जाता है। इवन दो किस्मत खराब थी कुछ स्टूडेंट की, तो मेंस में 21 के अंदर शायद आई गेस 21 के अंदर इसी पीरियड से सवाल पूछे गए थे, ठीक। बट एक्सपेक्ट मत करना, ज़्यादा चांसेस नहीं है कि इस पीरियड के बारे में पूछा जाए। जो भी पूछा जाता है वो सिक्स्थ पीरियड तक ही पूछा जाता है, सेवन्थ पीरियड के बारे में कोई ज़्यादा सवाल नहीं पूछता है, ठीक है। तो उसके बारे में टेंशन आप बिल्कुल भी मत लेना। तो यहाँ पर आपके पास ये एक ग्रुप है जिसका क्या है, कॉन्फ़िगरेशन अलग है। समझ में आ गई बात? फिर यहाँ पर तो आपको पता ही है सारी कहानी। अच्छा, यहाँ पर क्रोमियम और यहाँ पर कॉपर की फैमिली आपको पता होगा। क्रोमियम क्योंकि हाफ फील्ड बना लेता है तो क्या हो जाता है, four S one three D five. इसी तरीके से कॉपर क्या हो जाता है, four S one three D ten. तो ये अपना फुली फील्ड और ये अपना हाफ फील्ड डी के चलते है ना। एस के अंदर जबकि दो इलेक्ट्रॉन जाने चाहिए थे, लेकिन एस के अंदर क्या होता है, एक ही इलेक्ट्रॉन जाता है, और इसका कारण होता है एक्सचेंज एनर्जी। बेसिकली क्या होता है, नंबर ऑफ एक्सचेंजेस बढ़ जाते हैं। जब इलेक्ट्रॉन्स अनपेड ज्यादा होते हैं तो वहां पर नंबर ऑफ एक्सचेंजेस बढ़ जाते हैं और एक्सचेंज एनर्जी एक रिलीज होने वाली एनर्जी है, ठीक। एक्सचेंज एनर्जी एक रिलीज होने वाली एनर्जी है, तो सिस्टम की स्टेबिलिटी बढ़ती है। तो इस हिसाब से ये कॉन्फ़िगरेशन ये लोग अटेन कर लेते हैं। क्लियर? चलो आगे बढ़ते हैं। फिर क्या हुआ, फिर क्या हुआ, फिर उसके बाद 100 के बाद के एलिमेंट्स के लिए लफड़ा हो गया। 100 के बाद के एलिमेंट्स के लिए लफड़ा हो गया, बोलने लगे हम हमारा नाम देंगे। कोई आया वो बोला मैं मेरा नाम दूंगा, है तुम कौन होते हो, मैंने डिस्कवर किया मेरा नाम दो, ठीक है। तो ऐसे तो काम चलना नहीं था। तो आईयूपीएसी ने बोला यार कुछ तो सोचे, कुछ तो सोचे। तो उन्होंने कहा कि यार अपन एक नॉमेनक्लेचर का तरीका सोच लेते हैं 100 से अबव वालों के लिए, है ना। 100 से अबव वालों के लिए हम लोग कुछ नॉमेनक्लेचर का तरीका सोच लेते हैं। तो यहाँ पर आपको बता देता हूँ, जो सफिक्स होता है, जो सफिक्स होता है वो होता है ई एम, अन्नी ई एम, ठीक है। आपको सफिक्स में एंड करते टाइम ई एम लगाना है। तो जैसे मान लो आपसे बोला 101 का बताओ क्या नाम होगा, ठीक है। यहां से भी सवाल नहीं पूछा जाता है तो टेंशन मत लेना ज्यादा, फिर भी याद होना चाहिए क्योंकि पूछ सकते हैं, ये एक लॉजिकल चीज है तो फिर भी पूछा जा सकता है कि आपको या तो नाम दे देगा, बोलेगा एटॉमिक नंबर बताओ, एटॉमिक नंबर दे देगा तो बोलो, बोलेगा नाम बताओ, या फिर थोड़ा सा भी डिफिकल्ट करना होगा तो नाम दे देगा और बोलेगा ग्रुप नंबर बताओ, खेल, ठीक है। तो 101 हो गया यहां पर। अगर 101 है तो क्या क्या आएगा देखो, 1 के लिए अन, 0 के लिए नील, और फिर 1 के लिए क्या, अन ई एम, ठीक है। तो आधे बच्चे इसको ऐसा लगता है जैसे साउथ में चले हैं, इस तरीके से लैंग्वेज, ठीक है। तो इस तरीके का आपको देखने को मिल जाता है। तो बिल्कुल सिंपल सा है। जो टाइप ऑफ क्वेश्चन है मैं वो बता सकता हूँ क्या क्या पूछा जा सकता है। ये देखे ये पूछ ले, ये देखे ये पूछ ले, और ये देख के ग्रुप नंबर पूछ ले। एक टाइप का सवाल यहां पर ये भी आ सकता है कि आपको नाम दे देगा और बोलेगा बताओ ग्रुप नंबर क्या होगा। तो इस टाइप के सवाल के लिए भी आपको ध्यान रखना है कि one of the type of question ये भी फ्रेम हो सकता है इस पूरे पोर्शन से, मतलब इस नॉमेनक्लेचर वाले पार्ट से ये वाला फ्रेम हो सकता है। अच्छा, इसके अलावा मुझे कुछ और बताना था। इसके अलावा, इसके अलावा आपको three D series, four D series और फाइव डी सीरीज की ट्रिक्स आपको पता होती हैं, जैसे साइंस टीचर विनीता कृपलानी है ना, उसके बाद यारी जरा निभा मौत तक रुकावट रहा पड़ी ऐसा ऐसा और ला हफ्ता, ठीक। ये तो ट्रिक्स बना के हम लोग याद कर लेते हैं, पर बेसिकली आपको थर्टी तक, तीस तक तो कम से कम आपको हर एलिमेंट का कॉन्फ़िगरेशन लिखना आना चाहिए, ठीक है। तीस तक तो आपको मुंह जबानी होना चाहिए कि हर एलिमेंट का आप कॉन्फ़िगरेशन लिख पाओ, क्योंकि आगे जाके जब चैप्टर्स बढ़ते आते हैं तो वहां पर इसका इस्तेमाल बहुत ज्यादा होता है। तो ध्यान रखना थर्टी तक आपको ईच एंड एवरी एलिमेंट का कॉन्फ़िगरेशन टिप्स होना चाहिए। दूसरी इंफॉर्मेशन, दूसरी information helium, neon, argon, krypton, xenon और एडॉन, यहां आपको इनके एटॉमिक नंबर याद होने चाहिए, ठीक है। यहां आपको एटॉमिक नंबर याद होने चाहिए। सर ऐसा क्यों कह रहे हो? ऐसा इसलिए कह रहा हूं क्योंकि एग्जामिनर आपसे कोई भी मान लो रैंडमली बोल देगा कि बताओ सत्तासी वाला जो एलिमेंट है, जो सत्तासी वाला एलिमेंट है वो कौन से पीरियड में आता है और कौन से ग्रुप में आता है। तो आप समझना कि वो जो मैंने बात बोली आपको कि उनका एटॉमिक नंबर याद होना चाहिए वो कैसे है, तो आप याद भी नहीं है तो आपको इतना तो याद है कि आठ एलिमेंट्स, पहले में दो एलिमेंट्स होते हैं, फिर आठ होते हैं, फिर आठ होते हैं, अट्ठारह, ठीक, उस तरीके से भी चल सकते हो। दो, आठ, आठ, अट्ठारह, अट्ठारह, बत्तीस और बत्तीस, यही सिनेरियो है, इसी तरीके से चलता है। तो अगर मुझे तो ये तो नंबर ऑफ एलिमेंट्स बता दिए, तो अगर बात करता हूं इनर्ट गैसेस के एटॉमिक नंबर की, तो क्या हो जाएगा, दो, दस, अट्ठारह, अट्ठारह के बाद छत्तीस, छत्तीस के बाद फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर के बाद एटी सिक्स, उसको छोड़ दो, है ना। एक सौ बारह वाले का अपन एक सौ अट्ठारह आएगा, कितना आएगा वो, एक सौ अट्ठारह, एक सौ अट्ठारह वाले को छोड़ दो, अभी कोई मतलब नहीं, लेकिन चलो उसको भी लिख ही दो यार, तुम बोलोगे क्या ही दिक्कत है, चलो लिख दिया। अब देखो कौन सा एटॉमिक नंबर बोला, सत्तासी, तो तुरंत क्लिक करना चाहिए कि यार छियासी से बड़ा है और एक सौ अट्ठारह से छोटा है। ये होता है कौन सा पीरियड, सिक्स्थ पीरियड, और ये होता है कौन सा पीरियड, सेवंथ पीरियड। तो कौन से में लाई करेगा, सेवंथ पीरियड में, और सेवंथ पीरियड में भी कौन सा group first, that is your S block, group number पहला जो कि क्या होगा आपका एस ब्लॉक होता है, ठीक है। एल्कली मेटल्स में लाई करने वाला है, और चाहो तो देख भी सकते हो फ्रांशियम। तो इसीलिए मैंने बोला कि आप लोगों को पीरियोडिक मतलब इसमें ये वाला पार्ट हमेशा याद होना चाहिए, इससे आपको एलिमेंट्स फाइंड आउट करने में आसानी होती है। दूसरा मुद्दा, दूसरा आपको ये सीरीज पता होनी चाहिए कहाँ से स्टार्ट होती है, एफ ब्लॉक कहाँ से कहाँ तक जाते हैं, क्योंकि वो अगर ज़्यादा शाना हुआ, उसको ज़्यादा मेहनत नहीं करानी, उसको तुम्हारा दिमाग चेक करना है, तो वो सिर्फ इन्हीं में से कोई एक एटॉमिक नंबर दे देगा। तुम फिर सोचते रह जाओगे कि यार यहाँ से इसमें से कम कर दूं, इसमें से ज़्यादा। लेकिन अगर तुम्हें ये पता है कि यार अट्ठावन से इकहत्तर तक और नब्बे से लेके एक सौ तीन तक एफ ब्लॉक होते हैं, तो हमारा क्वेश्चन तुरंत सॉल्व हो जाएगा। तो this is one type of question जो कि periodic table से रिलेटेड पूछा जाता है। आपको एटॉमिक नंबर देख के उसका ग्रुप नंबर, उसका पीरियड नंबर और उसका कॉन्फ़िगरेशन, तीनों चीजें पूछी जा सकती है।
क्लियर है? तीनों चीजें क्या हो सकती है, पूछी जा सकती है। अब इसके अलावा इसमें से सफिशिएंट है, ठीक, ये सारी कहानी आपसे पूछी जा सकती है, तो आपको ये ध्यान रखना है। और इस नॉमेनक्लेचर से रिलेटेड ये पूछा जा सकता है, ठीक। नाम दे देगा, नाम से आपको पहले बनाना है एटॉमिक नंबर, और एटॉमिक नंबर से फिर आप बताओगे क्या, ग्रुप नंबर, ठीक है। चलो अब आ जाती है बात ब्लॉक्स के हिसाब से, तो हमें पता है एस ब्लॉक होता है एन एस वन से टू होता है, एन एस वन होता है अल्कली मेटल्स के लिए, एन एस टू होता है अल्कलाइन अर्थ मेटल्स के लिए, एन की वैल्यू होती है वन टू सेवन, एन मतलब पीरियड, ठीक। यहाँ पर आपके पास क्या होते हैं, यहाँ पर आपके पास बहुत ज़्यादा रिएक्टिव मेटल्स होते हैं। जो एस ब्लॉक वाले मेटल्स होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा क्या होते हैं, रिएक्टिव होते हैं, ठीक है। ये कहानी थी इसकी। फिर उसके बाद आ जाता है हमारे पास पी ब्लॉक, जनरल कॉन्फ़िगरेशन होता है एन एस टू से एन पी वन से सिक्स। यहाँ पर हमारे पास छह ग्रुप्स देखने को मिलते हैं, boron family, carbon family, nitrogen family, oxygen family, halogen family और इनर्ट गैस फैमिली, ठीक है। छोटी छोटी सी इंफॉर्मेशन है, इसलिए ज्यादा जोर नहीं दिया रहा है। डी ब्लॉक के अंदर आ जाता है आपके पास इलेक्ट्रॉनिक जनरल कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, यहाँ पर एन माइनस वन डी से डी वन से टेन और एन एस वन से टू, जहां पर एन क्या होता है फोर टू सेवन होता है, ठीक है। Four D, five D, six D और सेवन डी। बेसिकली अभी तक सेवन तो शायद I guess आया ही नहीं है हमारे पास, ठीक है। अच्छा, एन आपका शेल नंबर है, ठीक, ओके माय मिस्टेक। एन आपका पीरियड नंबर, पीरियड नंबर, ठीक है, एन आपका पीरियड नंबर होता है। The D block elements are placed in the groups named 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. हाँ, एक बात और बतानी थी जो रह गई थी, मेरे को बताना था, कहाँ गया ये, यहाँ पर आपको ग्रुप नंबर ध्यान रखना है। ये थर्ड होता है, fourth, fifth, six, seven, eight, nine, tenth, eleven, twelfth, और ये होता है थर्टींथ, ठीक है। कितना होता है ये, थर्टींथ होता है। तो इसके बारे में थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। चलो ग्रुप नंबर भी मतलब याद होना ही चाहिए, ऑब्वियसली ध्यान में होना ही चाहिए। फिर इसके बाद आपको जैसा कि मैंने बताया था palladium four D zero five S zero का एक फोर डी टेन और फाइव एस जीरो का कॉन्फ़िगरेशन होता है, और अपनी फैमिली में ये <coughs> सबसे अलग भी हो जाते हैं तीनों, तीनों के तीनों, ठीक। एफ ब्लॉक होते हैं, हमारे को पता है। <coughs> जो ब्लॉक का नाम कैसे रखा गया, बिल्कुल सिंपल है, जो लास्ट इलेक्ट्रॉन जिस ऑर्बिटल में एंटर कर जाएगा वो उसी ब्लॉक में चला जाएगा। तो ऑब्वियस सी बात है एफ ब्लॉक के अंदर एफ ऑर्बिटल के अंदर ही इलेक्ट्रॉन जाता है। और यहाँ पर हम लोग देखते हैं फोर एफ और फाइव एफ। जो फोर एफ होते हैं वो लैंथेनाइड्स होते हैं, ठीक है, और जो फाइव एफ होते हैं वो एक्टिनाइड्स होते हैं। तो जनरल कॉन्फ़िगरेशन कुछ इस प्रकार का देखा जाता है, ठीक। लेकिन अगर मैं आपसे इंपॉर्टेंट बात करूं कि यहाँ पर हम लोग कौन सा वाला ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखेंगे, तो इसको पकड़ो, इसको पकड़ो और इसको पकड़ो, ठीक है। तो बेसिकली हम लोग क्या बोलते हैं, N S two N minus one D zero से वन और N minus two F one से फोर्टीन, ठीक है। इस तरीके से बोल सकते हैं। ये तो काफी सारा लंबा ज्यादा लंबा लिखा हुआ है, इसको शॉर्ट में लिखना चाहे तो इस तरीके से होगा N S two N minus one D zero से one, N minus two F one से फोर्टीन, इस तरीके से इसको फिल करना होता है, ठीक है। सिंपल सा पॉइंट है, ज्यादा कुछ इसमें खास नहीं है। चलो एक टाइप का जो और सवाल है जो मुझे बताना है आपको, वो होता है यहाँ पर कौन सा, वो होता है अगर मैं आपसे बोलूं कि अगर कल को, कल को नाइन्थ पीरियड डिस्कवर किया जाता है, ठीक है, कल को नाइन्थ पीरियड डिस्कवर किया जाता है तो बताओ कितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स होंगे उस नाइन्थ पीरियड में, ठीक, कितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स होंगे उस नाइन्थ पीरियड में। तो यहां पर आपको थोड़ा सा एक अप्रोच बदलनी है, कैसे सोचना है वो समझते हैं। अगर नाइन्थ पीरियड होगा तो हम लोग देखेंगे कि सबसे पहले कौन कौन से सबशेल प्रेजेंट होंगे, ठीक। नाइन्थ पीरियड में होगा नाइन एस, नाइन एस के बाद होगा हमारे पास नाइन पी, नाइन पी के बाद होगा हमारे पास एट डी, ठीक, नाइन्थ पी के बाद होगा हमारे पास क्या, eight D, N minus one D, N minus two F, N minus three G और N minus four five H, ठीक। यहां तक लिख लो, उसके बाद जरूरत नहीं पड़ेगी, मैं बता रहा हूं। यहां देखा L is equals to zero, N is equals to nine, ठीक है, शेल नंबर जो है नाइन है और एल की वैल्यू जीरो है। यहां पर एल एन कितना है नौ और एल कितना है वन, यहां पर एन कितना है आठ, एल कितना है दो, यहां पर एन कितना है सात, एल कितना है तीन, यहां पर एन है छह और यहां एल है चार, यहां एन कितना है पांच और एल कितना है पांच। अब थोड़ा सा एटॉमिक स्ट्रक्चर में अगर आप जाते हो तो जो एल की वैल्यू होती है वो होती है एन माइनस वन। जो एल की वैल्यू होती है वो क्या होती है, एन माइनस वन होती है, जहां पर एन क्या होता है, इंटीजर ही हो सकता है। ऑब्वियस सी बात है, एन कभी भी फ्रैक्शनल वैल्यू नहीं हो सकती क्योंकि एक शेल नंबर है और शेल नंबर इंटीजर ही होता है, ठीक। तो इतना तो मैं कह सकता हूं कि यार जो भी वैल्यू आएगी एल की, जो भी वैल्यू आएगी वो एन से तो क्या होगी, छोटी ही होगी। भाई किसी नंबर में से तुम उसको सब्सट्रैक्ट कर रहे हो तो जो ओवरऑल रिजल्ट आने वाला है वो तो छोटा ही होगा। इधर तो मैं इक्वल्स टू भी नहीं कह सकता हूं, कब बोलोगे इक्वल्स टू? वन रखो एल जीरो आएगा, टू रखो एल वन आएगा, इक्वल भी नहीं आ रहा है। अब आप बोलो कि सर हाफ रख दो, है ना, या फिर ऐसा कोई नंबर रख दो, ठीक है। तो यही बात है कि यहाँ पर फ्रैक्शन अलाउड नहीं है, एन की जगह पर आप फ्रैक्शनल वैल्यू नहीं रख सकते हो। तो एन क्या होगा, एल से ज्यादा बड़ा ही होगा। एन क्या होगा, एल से ज्यादा बड़ा ही होगा। तो देखो कहां तक जा रही है कंडीशन, यहां तक ही कंडीशन जा रही है। इसके बाद वाले सबशेल्स पॉसिबल नहीं होंगे इस पीरियड में। ऐसा नहीं है कि फाइव एच, हाँ फाइव एच तो बेसिकली बनेगा ही नहीं, ठीक है, लेकिन अगर मैं बात करता हूं इस पीरियड में मेरे पास कौन से सबशेल्स आ गए, कौन कौन से सबशेल्स मेरे पास आ गए, तो मेरे पास आ गए ये वाले सारे के सारे सबशेल्स, ये वाले सारे के सारे सबशेल्स आ चुके हैं। यहां पर होता है ऑर्बिटल एक, यहां पर ऑर्बिटल होते हैं तीन, यहां पर होते हैं पांच, यहां पर होते हैं सात और यहां पर होते हैं कितने, नौ। दो दो का गैप चलता है बिल्कुल, one plus three plus five plus seven plus nine कितना होता है, चार और पांच नौ, नौ और सात सोलह, सोलह और नौ पच्चीस, है ना, सोलह और नौ पच्चीस, तो पच्चीस तो आ गए ऑर्बिटल्स। लेकिन हमसे पूछा गया था क्या, नंबर ऑफ एलिमेंट्स, तो नंबर ऑफ एलिमेंट्स के लिए एक ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन, तो आ जाएगा आंसर कितना, पचास। कितना आ जाएगा, फिफ्टी आ जाएगा। तो यहां पर वो वाला दिमाग नहीं लगाना है, कौन सा वाला दिमाग sir, two N square formula रख दिया, टू एन स्क्वायर, अगर वो रखते हो तो दो into eighty one, nine into eighty one, और वो वैल्यू आएगी वन सिक्सटी टू, जो कि होता ही नहीं, क्योंकि ये जो फॉर्मूला है ये बताता है मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स एक सेल के अंदर कितने हो सकते हैं। क्या बताता है ये, मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स एक सेल के अंदर कितने हो सकते हैं। तो आपको उसका ध्यान रखना है, आपको उस बात का ध्यान रखना है। तो टाइप, एक और टाइप का जो क्वेश्चन जो कि पूछा जा सकता है आपसे, किससे रिलेटेड पूछा जा सकता है, periodic table से रिलेटेड। क्लियर है? चलो बढ़ते हैं अब हम आगे। तो ये होता है आपके पास periodic table में दो आठ आठ अट्ठारह अट्ठारह बत्तीस बत्तीस, ये होता है आपके पास एलिमेंट्स करस्पॉन्डिंग पीरियड्स के अंदर। अब बात आती है Periodicity की, ठीक है। एटॉमिक रेडियस चालू करने से पहले हम लोग एक टर्म पढ़ते हैं जेड इफेक्टिव, जिसके बारे में मैं भी डिस्कशन आपसे करने वाला हूं, ठीक है, उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। बट बेसिकली हम लोगों ने क्या पढ़ना है, जो सवाल पूछा जाता है। देखो मुद्दा किसका है, मुद्दा है नॉलेज तो होनी चाहिए, बट एक्चुअल आपके पास क्वेश्चंस कहाँ से फ्रेम होते हैं। ये जो मैंने टाइप्स बताए थे they are the kind of questions जो कि पूछे जा सकते हैं, ठीक है, they are the type of question जो कि पूछे जा सकते हैं। लेकिन अगर एक्चुअल क्वेश्चन जो अभी तक पूछा गया है periodic table से, वो पूछा गया है Periodicity से रिलेटेड, मतलब एटॉमिक रेडियस को लेके, आयनाइजेशन एनर्जी को लेके, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी को लेके और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी को लेके। क्लियर? तो इस टाइप के क्वेश्चन ही आपसे क्या होते हैं, ज्यादा पूछे जाते हैं, जो भी मतलब प्रीवियस ईयर के हिसाब से अगर मैं आपको बताऊं तो होता क्या है, regular gradation in properties from top to bottom in a group and from left to right in a period is called periodicity in properties. ध्यान रखना ये वर्ड ग्रेडेशन है, ग्रेजुएशन नहीं है, ठीक है। ये ग्रेडेशन है और ग्रेडेशन का मतलब होता है चेंज।
चेंज आना, ठीक, एक ट्रेंड के अंदर बदलाव आना, या फिर आप बोल सकते हो एक ट्रेंड बनाना कि क्या होता है एक ट्रेंड, वही क्या होती है Periodicity. मतलब आपने कोई फिजिकल प्रॉपर्टी पकड़ी, जैसे मैंने पकड़ लिया एटॉमिक रेडियस, अब मैं बात करना चाहता हूं कि यार periodic table के अंदर इसकी कहानी कैसी चलती है। <clears throat> मतलब अगर मैं एक पीरियड में जाता हूं लेफ्ट टू राइट तो इसका नेचर कैसा होता है, डाउन द ग्रुप जाता हूं तो कैसा नेचर होता है। तो ये होती है Periodicity, ठीक। In a period the ultimate shell remains same but the number of electrons gradually increases. ठीक, हमें पता है कि एक पीरियड के लिए जो शेल नंबर है वो फिक्स होता है, लेकिन क्या होता है, इलेक्ट्रॉन्स बढ़ते जाते हैं। इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं, बढ़ते जाते हैं। और आपको पता होना चाहिए वैलेंस शेल के बारे में। वैलेंस शेल या फिर आप बोल सकते हो आउटर मोस्ट शेल, जो इलेक्ट्रॉन्स किस में पार्टिसिपेट करते हैं, बॉन्ड बनाने में, ठीक है, केमिकल बॉन्ड बनाने में जो पार्टिसिपेट करते हैं वो आउटर मोस्ट शेल या वैलेंस शेल के इलेक्ट्रॉन्स कहलाते हैं, जो बॉन्ड फॉर्मेशन में पार्टिसिपेट करते हैं। तो बेसिकली लेफ्ट टू राइट जाने पर शेल नंबर तो कांस्टेंट रह रहा है, लेकिन क्या हो रहा है, लेकिन क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉन्स तो बढ़ रहे हैं, इलेक्ट्रॉन्स भी बढ़ रहे हैं और प्रोटॉन्स भी बढ़ रहे हैं, एटॉमिक नंबर भी बढ़ रहा है और इलेक्ट्रॉन्स भी बढ़ रहे हैं, ठीक। तो यहां से प्रॉपर्टी गेस नहीं कर रहे हम लोग, सिर्फ एक पावर पॉइंट ले रहे हैं। डाउन द ग्रुप आने पर हमारे पास जो इलेक्ट्रॉन है वैलेंस शेल के अंदर, ध्यान रखना लिखा हुआ है, ठीक है, वैलेंस शेल के अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स है वो फिक्स है। जैसे यहां पर वैलेंस शेल में इसके भी एक ही है, वैलेंस शेल में इसके भी एक ही है, वैलेंस शेल में इसके भी एक ही है। वैलेंस शेल के अंदर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन सेम है, लेकिन क्या बदल रहा है, लेकिन बदल रही है एन की वैल्यू। यहां पर क्या हो रहा है आपका, नीचे आने पर एन बढ़ता है, तो ये अलग तरीके से प्रॉपर्टीज को डील करेगा, ठीक है, ये अलग तरीके से प्रॉपर्टीज को डील करने वाला है। तो यार ये बहुत बेसिक सा पॉइंट है जिसके लिए मतलब अगर आपको याद भी नहीं है तो ये कुछ समझ भी सकते हो, लॉजिकल है, है ना, लॉजिकल है। चलो अलग से क्या सोचें, The cause of periodicity in the properties is due to the same outermost shell electronic configuration coming at regular intervals. ठीक है, मतलब चेंज जो है Periodicity का जो हमारे को चेंज देखने को मिलता है या फिर हमारे को जो नेचर देखने को मिलता है वो क्यों होता है, क्योंकि एक टाइम के बाद हमें आउटर मोस्ट शेल के अंदर कॉन्फ़िगरेशन क्या मिलता है, सेम देखने को मिलता है। ठीक है, ये तो सारी कहानी थी। चलो अब बात करते हैं स्लेटर्स रूल की। ये क्या कहता है, मेरे को इसी पे आना था, मुद्दा यही था, ठीक, मुद्दा यही था। तो मुद्दा क्या है वो समझो भाई।
ये था हाइड्रोजन मान लो, तो हमें पता है हाइड्रोजन में एक इलेक्ट्रॉन और एक ही प्रोटॉन होता है, तो जो भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो टोटली इनमें है। यहां पर फोर्स ऑफ रिपल्शन जैसी कोई चीज नहीं है, ठीक है, फोर्स फोर्स ऑफ रिपल्शन जैसी कोई चीज नहीं है। समझ में आती है बात? ठीक। तो स्लेटर्स रूल क्या कहता है वो अभी हम समझते हैं। सबसे पहले आ जाता है हमारे पास एक term, that is your Z effective, है ना, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज जिसको आप बोलते हो, ठीक, उसको आप बोल सकते हो इफेक्टिव फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। अगर मान लो पहले तो एक इलेक्ट्रॉन था, मान लो यहां पर एक इलेक्ट्रॉन और बढ़ा दिया, ऑब्वियसली एक प्रोटॉन और बढ़ा होगा, है ना भाई। Number of protons number of electrons के बराबर होते हैं कब तक? एक न्यूट्रल एलिमेंट के लिए, है ना, एक न्यूट्रल एलिमेंट के लिए आपके नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स और नंबर ऑफ प्रोटॉन्स क्या होते हैं, बराबर होते हैं। एक इलेक्ट्रॉन बढ़ा दिया, ऑब्वियसली बात है कि यार यहां पर भी कुछ ना कुछ फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लग रहा होगा। क्या हो रहा होगा? कुछ ना कुछ फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लग रहा होगा। चलो यहां पर कुछ ना कुछ क्या लग रहा होगा, फोर्स ऑफ रिपल्शन भी लग रहा होगा। चलो इससे आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। हमने शेल नंबर बढ़ा दिया और एक इलेक्ट्रॉन बढ़ा दिया। अब कहानी समझते हैं कि प्रॉपर कहानी क्या है। देखो, अगर मैं इस इलेक्ट्रॉन की बात करता हूं, सब हटा दो, सब हटा दो यहां से, सब हटा दो, फालतू की चीज सब हटा दो। अब मैं बात करता हूं आपसे इस बाहर वाले इलेक्ट्रॉन की। किसकी? बाहर वाले इलेक्ट्रॉन के लिए मैं आपसे कुछ बातें करता हूं। बाहर वाले इलेक्ट्रॉन पे कितने टाइप्स ऑफ फोर्सेस लग रहे हैं, ठीक है, वो देखते हैं एक बार। ये इलेक्ट्रॉन इसको क्या कर रहा है, रिपेल कर रहा है, ठीक है। ये इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है, इसको रिपेल कर रहा है। ये न्यूक्लियस इस इलेक्ट्रॉन को क्या कर रहा है, अट्रैक्ट कर रहा है। ये न्यूक्लियस इस इलेक्ट्रॉन को क्या कर रहा है, अट्रैक्ट कर रहा है। तो जो इनिशियल कंडीशन हमने देखी थी, कौन सी वाली, एक इलेक्ट्रॉन और एक प्रोटॉन वाली, तो यहां पर सिर्फ फोर्स ऑफ अट्रैक्शन थे, लेकिन यहां पर क्या हो चुका है, यहां पर कुछ फोर्सेस ऑफ रिपल्शन भी आ चुके हैं। रिपल्सन फोर्सेस आने की वजह से जो ये अट्रैक्शन का फोर्स है वो क्या हो जाता है, कम हो जाता है, और उसी को बोलते हैं Z effective is equals to Z minus sigma, जहां पर सिग्मा क्या होता है, स्क्रीनिंग कांस्टेंट। क्या होता है ये, शील्डिंग या फिर स्क्रीनिंग कांस्टेंट, ठीक है, क्या होता है, स्क्रीनिंग या शील्डिंग कांस्टेंट। सिंपल सा पॉइंट है। Z effective is equals to Z minus sigma. ये क्या है, नेट फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। ये क्या था, ये था फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, और ये क्या है, फोर्स ऑफ रिपल्शन।
ठीक है, इसको एक एग्जांपल से समझेंगे बड़ी आसानी से। ये हो जाता है फोर्स ऑफ रिपल्शन। क्लियर है, ये बात समझ में आती है? तो ऑब्वियसली क्या होता है, यहाँ पर जो नेट फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो कम हो जाता है, जिसको अपन डिनोट करते हैं जेड इफेक्टिव से। तो इसके लिए अपन चलते हैं, एक एग्जांपल लेते हैं, बहुत आसान सा है। तो इस तरीके का कुछ हमारे पास सिनेरियो, मान लो, मान लो, मान लो आपकी सिटी में आपका फेवरेट सुपरस्टार आने वाला है, ठीक है, कोरोना के बाद, है ना, ऑब्वियस ही बात है, अभी कोरोना चल रहा है, अभी कोई नहीं आएगा, ठीक। मान लो आपके पास फे-, आपकी सिटी के अंदर फेवरेट सुपरस्टार आ रहा है, पासेस वासेस अरेंज हो गए, सिटी मॉल में आ रहा है, ठीक है, चलो बढ़िया है, आ रहा है सर। यार अब अगर तुम्हारा फेवरेट सुपरस्टार है तो एक बार तो कम से कम देखने जाओगे ना, ठीक है। जैसे अगर आपका फेवरेट सुपरस्टार है तो यार कम से कम एक बार तो देखने जाओगे, मैं तो जाऊंगा, ठीक है, मैं तो जरूर जाऊंगा। अगर आपका भी तो आप भी एक बार जाओगे, लेकिन आईआईटी की तैयारी भी करनी है, मेडिकल की तैयारी भी करनी है, है ना, नीट भी निकालना है, डॉक्टर भी बनना है। तो यार ये बीच में आ गया कौन, कोचिंग, ठीक है, क्या हो गई, क्लासेस बीच में आ गई। तो मान लो कौन आ रहा था, मान लो रजनीकांत सर आ रहे थे, ठीक है, कौन आ रहे थे, रजनीकांत सर आ रहे थे। रजनीकांत सर आ रहे थे आपके किसी लोकल जो भी मॉल है उसमें आ रहे थे, बढ़िया वाले मॉल में आ रहे थे। रजनीकांत सर आने वाले थे 6:45 पर, रजनीकांत सर आने वाले थे 6:45 पर, ठीक है। और तुम पहुंचे कब, तुम्हारी क्लास खत्म हो रही थी 7:15 पे। कोर्स भी जरूरी है, क्लास करना भी जरूरी है, वरना डॉक्टरी रह जाएगी, ठीक है। तो ये आ रहे थे सात, तुम्हारी क्लास छूट रही थी 7:15 पर, 15 मिनट का डिस्टेंस ट्रैवल करके तुम पहुंचे कितने पर, 7:30 पर, ठीक। तो क्या कंडीशन है वो समझो, ये रहे रजनीकांत सर। अब एक चीज बताओ, अगर तुम 7:30 पे पहुंच रहे हो और ये 6:45 पे आ रहे हैं, तो क्या तुम इकलौते हो जो फैन हो उनके? हैं, तुम कहीं के नवाब हो? नहीं, सिंपल सी बात है, तुम इकलौते फैन तो हो नहीं, और भी भीड़ आएगी। तो भैया भीड़ पहुंच गई, तो फिर भीड़ पहुंच गई, बहुत सारी भीड़ पहुंच गई, यहां पर भीड़ पहुंच गई, बहुत सारी भीड़ पहुंच गई, मान लो बहुत आ गए, बहुत भीड़, ठीक। फिर अपन पहुंचते भाई साहब, अपन पहुंचे हैं, अपन पहुंचे मतलब मान लो आपका नाम है, जो भी आपका नाम है, मतलब ए मान लो अंशु, ठीक है। आप पहुंचे, पहुंचे तो देखा भीड़ है, अब रजनीकांत, रजनीकांत सर को देखें कैसे, ठीक। तो अब यहां पर अपने पास क्या है, क्या हुआ बेसिकली, क्या हुआ, ये जो अंदर वाले बंदे हैं, ये जो अंदर वाले बंदे हैं या बंदियां हैं जो भी हैं, ठीक है, इन्होंने क्या कर दिया, इन्होंने आपको रजनीकांत सर को देखने से रोक दिया, एक रुकावट पैदा कर दी। पूरी तरीके से तो नहीं, पूरी तरीके से तो नहीं, लेकिन एक अच्छी खासी क्या कर दी, रुकावट पैदा कर दी। रुकावट पैदा कर दी तो इन्होंने बेसिकली क्या कर दिया, रजनीकांत सर को शील्ड कर लिया, ठीक है, स्पेलिंग सही कर लेना, शील्डिंग कर ली, क्या कर ली, शील्डिंग कर ली रजनीकांत सर की, किससे, आपसे। अब यहां पर दो केस हैं, यहां पर आपके पास क्या है, दो केस हैं। केस पहला, मान लो ये जो बंदे आपके आगे खड़े हैं, ये जो लाइन है, ये जो सर्कल है आपके आगे जो खड़ा हुआ है, मान लो ये आपसे छोटे हैं हाइट में, आप निकले कितने, एवरेज हाइट ले लेते हैं फाइव एट के आसपास, ठीक है, फाइव एट के आप निकले और ये सब थे मान लो फाइव फाइव के, ठीक है, लड़कियां थी, जनरली लड़कियों की हाइट छोटी होती है, तो ये पाँच फुट पाँच इंच की सब लड़कियां यहाँ पर खड़ी हुई हैं, ठीक। अब आपके पास क्या ऑप्शन है, ऑब्वियसली बात है यार, अगर ये हाइट कम है, अगर इनकी हाइट कम है तो आप अंदर की तरफ मूव कर सकते हो। मान लो आप नई पोजीशन पे पहुंच गए, आप अंदर की तरफ क्या कर गए, मूव कर गए। तो केस एक था ये, इसमें क्या हुआ, रजनीकांत सर और आपके पहले बीच में कुछ डिस्टेंस था, मान लो ए, बाद में कुछ डिस्टेंस हो गया बी, तो हमें साफ-साफ दिख रहा है जो बी है वो क्या है, ए से कम है, और इसी को बोला जाता है एटॉमिक रेडियस का घटना। बेसिकली अगर मैं आपसे पूछूं तो यहां पर केस फर्स्ट में, केस फर्स्ट में जहां पर आपकी हाइट ज्यादा थी और बाकियों की हाइट कम थी, तो इनकी शील्डिंग कैसी रही, अच्छी रही या बुरी? तो आप लोग खुद बोलोगे कैसी रही, पुअर शील्डिंग, पुअर शील्डिंग। और पुअर शील्डिंग में क्या हो जाता है, जेड इफेक्टिव कम हो जाता है। बेसिकली सिग्मा क्या हो जाता है, बेसिकली सिग्मा क्या हो जाता है, कम हो जाता है, जेड इफेक्टिव बढ़ जाता है। माय मिस्टेक, जेड इफेक्टिव बढ़ जाता है, ठीक है, जेड इफेक्टिव क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। अब केस दूसरा भी हो सकता था, केस दूसरा सर कौन सा केस, केस ये हो सकता था, यहां मुस्टंडे खड़े हुए हैं सारे, है ना, यहां मुस्टंडे खड़े हुए हैं छह फुट के। अब क्या करोगे, अब आगे जाने का तो ऑप्शन खत्म, वो तो छह फुट के अपन से ज्यादा लंबे है ना, फिर क्या करेंगे। फिर हमने थोड़ा बहुत दिमाग लगाया कि यार अगर मैं ऐसे पीछे चला जाऊं और फिर यूं ऊंचा करके देखने की कोशिश करूं तो दिख जाएगा, है ना, इस तरीके से हम लोग चढ़ने की कोशिश करते हैं देखने की, तो इस तरीके से दिख जाता है। तो बेसिकली मैंने क्या करा, बेसिकली मैंने पीछे जाने की कोशिश करी, ठीक है, थोड़ा सा आपका इस तरीके से ये मैं चला गया पीछे और ये वैल्यू है सी। मुझे लगा है पीछे जाके देखूंगा ना तो थोड़ा दिख जाएगा, हाँ, और लगता भी है, दिख भी जाता है, है ना, दिख भी जाता है। थोड़ा पीछे जाके देखते हैं तो हमारा जो फील्ड ऑफ व्यू है वो बढ़ जाता है, तो बेसिकली दिख भी जाता है, दिख गया।
अब अगर मैं आपसे पूछूं इन इलेक्ट्रॉन्स ने शील्डिंग कैसी करी, इन लोगों ने शील्डिंग कैसी करी, तो आप बोलोगे स्ट्रांग। क्या बोलोगे? स्ट्रांग शील्डिंग करी है यहां पर इन इलेक्ट्रॉन्स ने या फिर इन लोगों ने, तो जेड इफेक्टिव क्या हो जाता है? कम हो जाता है। जेड इफेक्टिव क्या हो जाता है? कम हो जाता है। और यहीं से एटॉमिक रेडियस की जो डिपेंडेंसी है किस पर? जेड इफेक्टिव पर, वो दिख जाती है कि अगर आपका जेड इफेक्टिव क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, तो साइज क्या हो जाता है, कम हो जाता है। और अगर जेड इफेक्टिव कम हो रहा है तो आपका जो साइज है वो क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। साइज क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। बेसिकली जो साइज है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है जेड इफेक्टिव के, और इसी को बोला जाता है शील्डिंग। अब हमें पता है पुअर शील्डिंग किस किस की होती है, डी एंड एफ वाले इलेक्ट्रॉन्स की। ध्यान रखना ऑर्बिटल्स की शील्डिंग नहीं होती है। यहां पर अगर कोई बंदा नहीं खड़ा हुआ है, यहां पर अगर कोई बंदा नहीं खड़ा हुआ है तो शील्डिंग कोई होगी ही नहीं। इसीलिए इलेक्ट्रॉन्स की वजह से शील्डिंग होती है, ना कि ऑर्बिटल्स। इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि मैंने सुना है लोग ऐसा बोल देते हैं, ठीक। और यहां हो जाएगी स्ट्रॉन्ग शील्डिंग, और स्ट्रॉन्ग शील्डिंग में आ जाते हैं एस एंड पी, ठीक है। स्ट्रॉन्ग शील्डिंग में कौन आ जाता है हमारे पास? एस एंड पी आ जाते हैं, ठीक, एस एंड पी आ जाते हैं। क्लियर है? तो एस और पी वालों की शील्डिंग जो होती है स्ट्रांग होती है, और डी और एफ वालों की क्या होती है, पुअर होती है। तो डी और एफ में अगर जब भी इलेक्ट्रॉन जाएगा तो वहां पर क्या होगा, जेड इफेक्टिव काफी ज्यादा तेजी से बढ़ेगा, ठीक। जेड इफेक्टिव क्या होगा, ज्यादा तेजी से बढ़ेगा। चलो तो आ जाती है फिर वैल्यू ऑफ सिग्मा। सिग्मा का जो कैलकुलेशन होता है वो कैसे निकालते हैं, तो दो अलग अलग थ्योरियां हैं, एक एस एंड पी इलेक्ट्रॉन्स की है, ठीक है, एस एंड पी इलेक्ट्रॉन्स की अलग से है और डी एंड एफ की अलग से होती है। डी एंड एफ में क्या होता है, अगर आप किसी भी डी और एफ के इलेक्ट्रॉन की, अ, सिग्मा की वैल्यू निकाल रहे हो तो पहले तो ग्रुपिंग कर लेते हैं, सारे हम लोग कहानी कर लेते हैं। एन डी और एन एफ के अंदर प्रेजेंट अगर इलेक्ट्रॉन है, इसी वाले इलेक्ट्रॉन की निकाल रहे हो, इस वाले इलेक्ट्रॉन, इसमें जो इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है उसका कंट्रीब्यूशन होता है 0.35। कितना होता है, 0.35। और इससे जो लेफ्ट में है, ग्रुपिंग करने के बाद इसके जो लेफ्ट में है, सेम शेल नंबर हो, डिफरेंट शेल नंबर हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, इन सब का कंट्रीब्यूशन कितना होता है, 1.0। ठीक है, मैं इधर कोई क्वेश्चन नहीं कराने वाला हूं सिग्मा के लिए, आप अपनी थ्योरी से भी पढ़ सकते हो, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, आप एक दो क्वेश्चंस करोगे समझ में आ जाएगा। तो ये हो जाता है 1.0। एनडी और एनएफ के इलेक्ट्रॉन के लिए 0.35 और क्या बोलते हैं इसके लेफ्ट वालों के लिए 1.0 हो जाता है, चाहे शेल नंबर सेम हो चाहे शेल नंबर डिफरेंट हो। ठीक है, चलो एस और पी में एस और पी में एन एस और एनपी का कितना होता है? Zero point three five. N minus one का कितना होता है? अब देखो मैंने एन माइनस वन के आगे एस या पी नहीं लिखा है। ये जब आप इसके इलेक्ट्रॉन की शील्डिंग निकाल रहे हो और ये जब आप इसके इलेक्ट्रॉन की शील्डिंग निकाल रहे हो, ये रूल इधर लगेगा, ये रूल इधर लगेगा, ठीक। एन माइनस वन के लिए कितना हो जाता है? Zero point eight five. N minus two और बियॉन्ड, एंड बियॉन्ड अगर इसके बाद आता है तो कितना हो जाता है? वन हो जाता। लेकिन अगर मेरे से बोला जाए कि बताओ भैया वन एस टू के केस में कितना होगा, मान लो हीलियम का है, बोला मुझे कि हीलियम के केस में बताओ कि सिग्मा की वैल्यू कितनी होगी, तो यहाँ सिग्मा लिखेंगे अपन। जिस इलेक्ट्रॉन पे काम होता है उसके ऊपर शील्डिंग का इफेक्ट काउंट नहीं करते हैं। आप रजनीकांत सर को देखने गए थे, क्या तुमने खुद से खुद को तकलीफ पहुंचाई? क्या तुम खुद की बाधा खुद बन रहे थे? नहीं। तो जिस इलेक्ट्रॉन पे अगर आप शील्डिंग कैलकुलेट कर रहे हो उसको कभी भी काउंट नहीं करते हैं। तो बेसिकली बचा एक इलेक्ट्रॉन, और यहाँ एक इलेक्ट्रॉन का कंट्रीब्यूशन एनएस और एनपी के हिसाब से तो होना चाहिए था कितना? पॉइंट थ्री फाइव, लेकिन होता कितना है? जीरो पॉइंट थ्री। तो बेसिकली वन एस टू या फिर मैं बोलूं वन एस के इलेक्ट्रॉन पर अगर आप शील्डिंग निकालते हो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां कंफ्यूजन क्रिएट होता है। वन एस के इलेक्ट्रॉन पर अगर आप शील्डिंग निकाल रहे हो, वन एस के इलेक्ट्रॉन पर अगर आप शील्डिंग निकाल रहे हो तो ध्यान रखना ये बात, वन एस के इलेक्ट्रॉन पर अगर आप शील्डिंग निकाल रहे हो तो ध्यान रखना यहां कंट्रीब्यूशन 0.3 लिया जाता है। यहां कंट्रीब्यूशन इसके इलेक्ट्रॉन की वजह से, किसके? वन एस के इलेक्ट्रॉन की वजह से 0.3 लिया जाता है। देखो अब दिमाग घूमेगा थोड़ा सा, क्वेश्चन, क्वेश्चन देखते हैं, थोड़ा सा दिमाग घूमेगा। कैसे? मान लो मुझे बोला बोरॉन के आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन की निकालो, ठीक है, लास्ट इलेक्ट्रॉन की निकालो। तो बोरॉन का कॉन्फ़िगरेशन लिखा one S two, two S two, two P one लिख दिया, ठीक। मेरे को बोला इस इलेक्ट्रॉन की निकालनी, टू पी वाले इलेक्ट्रॉन की निकालनी। तो मैंने ग्रुपिंग कर ली सबसे पहले, तो वन एस के ऊपर टू और two S comma two P के ऊपर थ्री कर लिया। मुझे इसी के एक इलेक्ट्रॉन की निकालनी है, मुझे इसी के एक इलेक्ट्रॉन की निकालनी है। बेसिकली अगर आप इसको अलग ही रखो तो भी चलेगा, इसको अलग कर देते हैं अभी अपन, उप्स, ठीक है, आ, चलो इसको ऐसे ही रहने दो, कोई दिक्कत नहीं। टू एस और टू पी, टू पी के लिए अपन निकालेंगे थ्री, ठीक, कर दिया खेल। यहां पर कंट्रीब्यूशन कितना हो जाएगा, टू इन टू, क्योंकि एन एस और एन पी आ गए, क्योंकि एन एस और एन पी आ गए तो कितना हो जाएगा सिग्मा। एक इलेक्ट्रॉन पे तो तुम काम कर रहे हो, एक इलेक्ट्रॉन पे तो तुम काम कर रहे हो, तो उसको भूल जाओ, two into zero point three five plus प्लस, अब समझना, ये है वन एस टू, ये है वन एस टू, लेकिन मैंने क्या बोला था कि जब आप वन एस के इलेक्ट्रॉन पर ही शील्डिंग का इफेक्ट निकाल रहे हो, जब आप वन एस के इलेक्ट्रॉन पर ही शील्डिंग का इफेक्ट निकाल रहे हो तब उस केस में 0.3 लिया जाता है। लेकिन आप क्या शील्डिंग वन एस के इलेक्ट्रॉन पे निकाल रहे हो? नहीं, आप निकाल रहे हो टू पी के इलेक्ट्रॉन पर, वन एस पर नहीं निकाल रहे हो, तो यहां पर 0.35 नहीं लेंगे, यहां लॉजिक लगाएंगे, ये है एन माइनस वन, अगर ये एन है तो ये है एन माइनस वन, और एन माइनस वन के लिए कितना लिया जाता है, two into zero point eight five, ठीक, two into zero point eight five. देखो यहां पर एक कंफ्यूजन होता है कि ये वन एस टू के लिए तो हम बोल देते हैं पॉइंट थ्री होता है वन एस के लिए, लेकिन जब आप उसी के इलेक्ट्रॉन पर आप शील्डिंग निकाल रहे हो, जैसे वापस समझते हैं एक और example, carbon one S two two S two two P two, मुझे बोला भैया इसके वन एस के इलेक्ट्रॉन के ऊपर बताओ कितनी शील्डिंग हो रही है। पहले ग्रुपिंग, सबसे पहले करी मैंने grouping, two S comma two P whole की पावर फोर, इसकी निकालनी है, ये इसके राइट में, इसको मार दो गोली, इसको मार दो गोली। अब देखो कितना आएगा यहाँ सिग्मा, एक इलेक्ट्रॉन तो गया शील्डिंग में, तो बचा एक, वन इंटू कितना लिखूं, 0.3 लिखूं या 0.35 लिखूं, कितना लिखूं बताओ, 0.3 लिखूं या 0.35 लिखूं। तो जब वन एस के इलेक्ट्रॉन पर शील्डिंग निकाली जा रही है, जब वन एस के इलेक्ट्रॉन पर शील्डिंग निकाली जा रही है तो उस केस में 0.3 लिया जाता है। लेकिन अगर वन एस के अलावा किसी इलेक्ट्रॉन पर शील्डिंग निकाल रहे हो तो फिर जो रूल्स हैं, जो रूल्स हैं वो सारे ऐसे कैसे चलेंगे, फिर वहां पर दिमाग नहीं लगाना। क्लियर है? तो ये होता है स्लेटर्स रूल, सिग्मा की वैल्यू निकालते हैं और फिर हम लोग निकाल लेते हैं जेड इफेक्टिव, ठीक है, फिर हम लोग निकाल लेते हैं जेड इफेक्टिव। पीरियड के अंदर बात करते हैं जेड इफेक्टिव का क्या सीन होता है, ठीक है, जेड इफेक्टिव का क्या सीन होता है। बेसिकली अगर आप लेफ्ट टू राइट जाते हो किसमें, एक पीरियड में, आप अगर लेफ्ट टू राइट जाते हो एक पीरियड में, तो हमें पता है कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बढ़ रहे हैं, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बढ़ रहे हैं तो सिग्मा बढ़ना चाहिए, लेकिन आप ये भूल जाते हो कि नंबर ऑफ प्रोटॉन्स भी बढ़ रहे हैं। नंबर ऑफ प्रोटॉन्स बढ़ने की वजह से क्या होता है, जेड इफेक्टिव बढ़ता है। तो किसी भी पीरियड में लेफ्ट टू राइट जाने पर जेड इफेक्टिव क्या होता है, बढ़ता है। किसी भी पीरियड में लेफ्ट टू राइट जाने पर जेड इफेक्टिव क्या होता है, बढ़ता है, और उसके हिसाब से हम लोग फैक्टर्स देखेंगे, ठीक है। अगर आपके पास कोई चार्ज पार्टिकल है, मान लो आपके पास है स्पीशीज है, चार्ज स्पीशीज है, F E plus F E plus two, two plus और एफ ई थ्री प्लस। मैंने आपसे बोला बताओ जरा इनके जेड इफेक्टिव का ऑर्डर क्या हो जाएगा। बड़ा आसान है। बेसिकली जेड इफेक्टिव क्या है? फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। जहां चार्ज ज्यादा वहां पर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन भी क्या है? ज्यादा। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन कम हो चुके हैं, प्रोटॉन्स तो उतने ही है, इलेक्ट्रॉन कम हो चुके हैं, प्रोटॉन्स तो उतने ही है, तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन प्रोटॉन्स की वजह से क्या हो गया? बढ़ गया, प्रोटॉन्स की वजह से बढ़ गया, तो ये ऑर्डर हो जाएगा किसका? जेड इफेक्टिव का। क्या हो जाएगा? जेड इफेक्टिव का ऑर्डर ये होगा। ठीक है, किसी भी आयनिक स्पीशीज के लिए इस तरीके से देख सकते हैं। ग्रुप की बात करते हो तो एक ग्रुप के अंदर जो जेड इफेक्टिव होता है वो कांस्टेंट रहता है। ये जो कंसेप्ट है ये फर्स्ट और सेकंड के लिए ज्यादा वैलिड है। पहले और दूसरे ग्रुप में यानी कि अल्कली मेटल्स और अल्कलाइन अर्थ मेटल्स में हमें देखने को मिलता है कि जो जेड इफेक्टिव है वो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट कांस्टेंट ही रहता है ग्रुप से नीचे आने पर। ठीक है, ग्रुप से नीचे आने पर वो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट कांस्टेंट ही रहता है। लेकिन ये ट्रेंड पूरी periodic table में आप नहीं बोल सकते हो कि कांस्टेंट होगा, हर पीरियड के हर ग्रुप के हिसाब से अलग-अलग देखने को मिलता है। ठीक है, तो यहां पर जनरली हम मान के चलते हैं कि जेड इफेक्टिव क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है फॉर ऑलमोस्ट ऑल। ठीक है, लेकिन कहीं कहीं पर आपको चेंज देखने को मिल सकता है। चलो, तो जेड इफेक्टिव जैसे कि आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीशीज के लिए, जिनके अंदर क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन सेम होते हैं, ये दो इलेक्ट्रॉन्स की क्या है, स्पीशीज है। जैसे जैसे प्लस का चार्ज बढ़ेगा वैसे वैसे क्या होगा, जेड इफेक्टिव बढ़ता चला जाएगा। जैसे जैसे प्लस चार्ज बढ़ेगा वैसे वैसे जेड इफेक्टिव बढ़ता चला जाएगा। इनके अंदर भी कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, दस इलेक्ट्रॉन है। ये नियॉन के साथ आइसो इलेक्ट्रॉनिक होती है। ठीक है, ये सारी कहानी। ठीक, तो खत्म होता है अपना आज का लेक्चर। और ये आप लोग जानते हो यार, esaral के वीडियोस इस तरीके से हम लोग पढ़ाते हैं, ये पूरा विजुअलाइजेशन के साथ चलता है। esaral अभी इंडिया में ऐसा फर्स्ट इंस्टीट्यूट है जो जेई या मेडिकल की प्रिपरेशन में आपको फुल विजुअलाइजेशंस के साथ बताता है। ऑब्वियसली कंटेंट तो आपका पूरा ही आ जाता है। ठीक है, फिर उसके बाद हम बात कर लेते हैं स्पीड केमिस्ट्री रिवीजन में। आज हमारा ये टॉपिक हो चुका है, बाकी आप लोगों को पता है, लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब तो जरूर कर देना। फिर मिलते हैं अपन नेक्स्ट लेक्चर में।